नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज है 27 अगस्त और आज के जो प्रमुख दैनिक समाचार विद्यार्थी जीवन से संबंधित हैं वो निम्नलिखित हैं। दोस्तों, UPTET 2018 की परीक्षा से संबंधित है और RAILWAY GROUP D की जो परीक्षा होने वाली है और अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती, अब तक कुल कितने आवेदन हुए और इसमें संशोधन। CTET में आवेदन का दोस्तों आज अंतिम मौका है और यूपीपीएससी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से संबंधित कुछ समाचार हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं CTET में आवेदन को लेकर के। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि CTET में बीएड अभ्यर्थियों को भी मौका दे दिया गया था, लेकिन समय बहुत कम मिला है और इसके आवेदन की आज अंतिम तिथि है। परीक्षा किस दिन होगी इसकी अभी कोई निश्चित डेट फाइनल नहीं हुई है और जिन विद्यार्थियों ने अभी तक ना आवेदन किया तो भी आज आवेदन कर सकते हैं। देखिए, इसमें लिखा हुआ केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा आयोजित होने वाली CTET central teacher eligibility test के लिए अब तक फॉर्म नहीं भरा है तो अब आवेदन कर दें। सोमवार को आवेदन करने का अंतिम मौका है, जबकि फीस का भुगतान 30 अगस्त तक किया जा सकता है। CTET में आवेदन के लिए आवेदन प्रक्रिया 1 अगस्त से शुरू हुई थी। वहीं अब तक CTET की परीक्षा तिथि घोषित नहीं होने के कारण आवेदक काफ़ी असमंजस में हैं। तो दोस्तों, ये CTET से संबंधित एक सूचना है। अगली सूचना दोस्तों UPTET 2018 को लेकर और अगली अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती से, जिसका काफ़ी लोगों को इंतज़ार है कि अगली बार कट ऑफ क्या होगा और कैसी परीक्षा होगी। तो दोस्तों, वो जो है इसके बारे में सूचना ये है कि बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापकों की भर्ती का इंतज़ार कर रहे युवाओं के लिए खुशखबरी है। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो इस साल उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी UPTET और अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों के एक और बैच की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा करा ली जाएगी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ नहीं दोस्तों, ये लगभग पंचानवे हज़ार भर्ती हो जाएगी, क्योंकि इसमें तो केवल अड़तीस हज़ार लोगों ने आवेदन किया है और लगभग एक लाख की वैकेंसी ये आएगी। और बैच की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा करा ली जाएगी। शासन ने परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय को दोनों परीक्षा दिसंबर तक कराने के निर्देश दे दिए हैं। और तो दोस्तों, अगर दिसंबर तक दोनों परीक्षा करवाना है तो पहले टीईटी होगा और फिर शिक्षक भर्ती परीक्षा होगी। तो, तो दोस्तों, बहुत जल्दी ही इस परीक्षा का टीईटी का विज्ञापन आएगा और जिसके लिए कई लाख बीटीसी डीएलएड इंतजार कर रहे हैं और इस बार तो बीएड अभ्यर्थी भी इसमें शामिल हो गए हैं। तो दोस्तों, ये खबर थी UPTET से संबंधित। और अब आगे बढ़ते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की PCS J लेकिन दोस्तों, उससे पहले एक खबर और है जो आप लोगों के काफ़ी काम की है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में जो अब जिन भर्तियों ने आवेदन किया है तो आ, उसमें बहुत सारे लोगों के फॉर्म में गलतियाँ हैं तो उसमें संशोधन करने की मांग बहुत तेज़ी से हो रही है। आ, अभी तक उसके लिए कुछ कहा नहीं गया है, लेकिन अगर मोबाइल नंबर गलत है तो मोबाइल नंबर में संशोधन करने के लिए अभ्यर्थियों से कहा गया है। ये देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि अब तक अड़तीस हज़ार से अधिक चयनितों ने ऑनलाइन आवेदन किए हैं। दोस्तों, अड़सठ हज़ार पाँच सौ में इकतालीस हज़ार कुछ विद्यार्थियों ने भाग लिया था और केवल अभी तक अड़तीस हज़ार ही आवेदन हुए हैं। तो लगभग तीन चार हज़ार विद्यार्थी तो ऐसे ही खाली हो गए। और जिसके आधार पर अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी कर रहे हैं, तमाम अभ्यर्थियों के मोबाइल नंबर बदल जाने से मोबाइल नंबर में संशोधन कराने के लिए 26 अगस्त तक समय दिया गया था। अंतिम दिन के अंतिम तिथि के दिन बेसिक शिक्षक कार्यालय बंद होने के कारण बड़ी संख्या में अभ्यर्थी लौट गए। अब उन्हें सोमवार को आवेदन करने के लिए एक दिन का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये एक अतिरिक्त अवसर मिला है मोबाइल नंबर संशोधन करने के लिए। तो ये एक खबर है और दूसरी खबर इसमें यह है कि केवल अड़तीस हज़ार विद्यार्थियों ने ही अब तक आवेदन किया है, अड़तीस हज़ार दो सौ उनचास। दोस्तों, एक खबर ये है कि पीसीएस 2011 से लेकर के 15 तक जो सीबीआई जांच हो रही है, उसमें सीबीआई ने अपनी प्रक्रिया बहुत तेज कर दी है। अब वो कुछ लोगों पर एफआईआर करने वाली है कि कापियों को क्यों रद्द किया गया। इससे संबंधित यह खबर छपी हुई है और और तो कुछ खास खबर इसमें नहीं है। देखा जाएगा कब तक गिरफ्तारी होगी, कब तक क्या होगा, काफ़ी समय हो गया। अगली खबर दोस्तों वही है जिसके लिए लोक सेवा आयोग विख्यात है कि हमेशा कोई भी चीज़ तय समय पर नहीं हो पाती है। तो देखिए, PCS J के बारे में काफ़ी चर्चा थी कि अब इसके विज्ञापन आज आ जाएगा, कल आ जाएगा, परसों आ जाएगा। ऐसी सूचना खुद वहाँ के जो अधिकारी है वो लोग दे रहे थे और अब एक नई सूचना ये मिली कि PCS J के विज्ञापन में फंसा तकनीकी पेच। तो दोस्तों, इसमें नीचे लिखा हुआ है कि PCS J की परीक्षा 2018 के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को दो माह पहले ही पदों का अधियाचन मिल चुका है और इस दौरान दो बार पदों की संख्या बढ़ चुकी है, लेकिन आयोग ने अब तक विज्ञापन जारी नहीं किया। दरअसल विज्ञापन जारी करने से पहले आयोग कुछ तकनीकी मामलों को सुलझाना चाहता है और इसके लिए आयोग ने शासन को पत्र भेजा है। शासन की ओर से स्थिति स्पष्ट किए जाने के बाद आयोग PCS J के लिए विज्ञापन जारी करेगा। आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी। आयोग ने जो पहला अर्धवार्षिकी परीक्षा कैलेंडर जारी किया था उसमें PCS J 2018 की तिथि 13 मई निर्धारित की गई थी, कभी नहीं करा पाएगा समय से। तो दोस्तों, कुल मिलाकर के खबर ये है कि विज्ञापन में थोड़ा सा लेट होगा, लेकिन ये जो भर्ती आएगी ज़रूर बहुत जल्दी आएगी, सितंबर के महीने में ही लास्ट तक आ जाएगी।
और पदों की संख्या 600 हो गई है। आप लोग तैयारी करते रहें, चूँकि काफ़ी दिन से वैकेंसी पूरी हुई नहीं थी तो कई एज को लेकर के बहुत सारी मांगें भी हो रही थी, अवसरों के लेकर के मांग हो रही थी, तो उसी से संबंधित कोई संशोधन होगा, आ, वो तो होने के बाद मालूम चलेगा। तो एक दोस्तों ये खबर है कि इसमें थोड़ा सा भी समय लग सकता है। दोस्तों अगली खबर है कि अब ऑनलाइन होगी यूजीसी नेट की परीक्षा। दोस्तों परीक्षा की शुचिता को बनाने के लिए अब जो है यूजीसी ने ये तय किया है कि जो अगली बार से जब परीक्षा होगी यूजीसी की, अब उसको ऑनलाइन एग्जाम करवाया जाएगा। तो दोस्तों ये एक बड़ी अच्छी खबर है, ये सुधार सुधार किया गया, उसमें काफ़ी नकल काफ़ी धांधली वगैरह होती रहती थी। तो और दोस्तों अगली खबर है RAILWAY GROUP D से संबंधित। RAILWAY GROUP D की जो जो लगभग दो करोड़ आवेदन पड़े थे, उसकी परीक्षा कब से होगी इसके बारे में काफ़ी दिनों से विद्यार्थियों को इंतजार था। तो दोस्तों इसकी एग्ज़ाम डेट आ गई है और 17 सितंबर से ये एग्ज़ाम होंगे, ऐसा रेलवे की website RRB Chennai, RRB Kolkata, RRB Allahabad में आप देख सकते हैं। ये नोटिस उस पर लिखा हुआ है कि the computer based test CBT for recruitment of level one post is likely to start from 17 September 2018। The exam city date shift details shall be made live 10 days prior to the start of CBT. Detailed CBT scheduled shall be released shortly. यानी कि द, uh, जो एग्जाम डेट है उसके 10 दिन पहले से प्रवेश पत्र जारी कर दिए जाएंगे कि जिसमें लिखा होगा कि कहाँ पर परीक्षा होगी आपकी, किस शहर में होगी, किस विद्यालय में होगी। और आपके जो परीक्षा दोस्तों इस 17 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगी। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। तो दोस्तों ये हो गए आज के प्रमुख दैनिक समाचार जो आप लोगों के करियर से संबंधित हैं। और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद में ये जो बेल आइकन है इसको भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी कोई भर्ती से संबंधित अपडेट होगा या किसी वैकेंसी से संबंधित अपडेट होगा तो उस वीडियो का NOTIFICATION आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य करें और जिन्होंने पहले से ही सब्सक्राइब कर लिया है, ये पसंद कर लिया है, तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।